हेलो फ्रेंड्स, आज हम क्लास ट्वेल्थ मानव भूगोल के चैप्टर टू विश्व जनसंख्या वितरण घनत्व और वृद्धि के बारे में पढ़ेंगे। चैप्टर को अच्छी तरह समझने के लिए पूरी वीडियो को ध्यान से देखें और समझने का प्रयास करें। तो आइए शुरू करते हैं और देखते हैं आज का चैप्टर। सबसे पहले हम इसके कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में जान लेते हैं कि इसमें हम किस बारे में आज बात करेंगे, जानेंगे, समझेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे विश्व में जनसंख्या वितरण का प्रारूप कैसा है, समान है या असमान है। दूसरा हम बात करेंगे कि विश्व जनसंख्या 2018 के आंकड़ों के अनुसार महाद्वीप है, उनमें कौन से महाद्वीप में जनसंख्या कम है और कौन से में ज़्यादा है। तीसरा, विश्व के 10 सर्वाधिक जनसंख्या वाले देश कौन कौन से हैं और सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाले देश है वो कौन से महाद्वीप में है। जनसंख्या घनत्व किसे कहते हैं, जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक या तत्व या घटक कौन कौन से हैं, जनसंख्या वृद्धि क्या है, इससे आप क्या समझते हैं या किसे कहते हैं, जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि क्या है या किसे कहते हैं, और जनसंख्या की वास्तविक वृद्धि क्या है या किसे कहते हैं, इसे हम समझने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं विश्व में जनसंख्या वितरण के जो प्रारूप हैं वो क्या है। विश्व में जनसंख्या वितरण के प्रारूप क्या है? तो विश्व में जो जनसंख्या वितरण है वह असमान है, कहीं पर भी जनसंख्या समान नहीं है। ठीक है, कहीं पर भी जनसंख्या समान नहीं है, वितरण असमान रूप से है। अब इसे हम इस तरह से कह सकते हैं कि जनसंख्या वितरण शब्द का अर्थ है वो भूपृष्ठ, भूपृष्ठ मतलब जमीन पर जो लोग किस प्रकार से रह रहे हैं, किस प्रकार से बटे हुए हैं, कहीं कम और कहीं ज़्यादा, इस चीज़ का पता लगाया जाता है, उसे जनसंख्या वितरण कहते हैं। ठीक है, मोटे तौर पर विश्व की जनसंख्या है उसका लगभग नब्बे प्रतिशत इसके दस प्रतिशत भाग पर निवास करती है, मतलब बहुत ज़्यादा जनसंख्या बहुत कम भाग पर ही निवास करती है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए जॉर्ज बी क्रेसी ने कहा है कि एशिया में बहुत अधिक स्थानों पर कम लोग रहते हैं और कम स्थानों पर बहुत अधिक लोग रहते हैं। तो समझ में आया कि एशिया है महाद्वीप, इसमें बहुत कम जगह है, उस पर बहुत अधिक लोग रहते हैं, और बहुत अधिक जगह है वहाँ पर बहुत कम लोग रहते हैं। तो विश्व के दस सर्वाधिक जनसंख्या वाले जो देश हैं उसमें लगभग साठ प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। और कौन कौन से देश हैं और कौन से महाद्वीप में कितनी जनसंख्या रहती है, तो वो हम अभी इसका अध्ययन करेंगे। तो देखते हैं विश्व में जो जनसंख्या है 2018 के आंकड़ों के अनुसार, एक बार हम महाद्वीपों के बारे में कि कौन से महाद्वीप में कितनी जनसंख्या निवास करती है जान लेते हैं। तो सबसे ज़्यादा एशिया महाद्वीप में 55.9% जनसंख्या निवास करती है और यहाँ का जो जनसंख्या घनत्व है वो 146, 146 व्यक्ति प्रति किलोमीटर है। ठीक है, दूसरा नंबर आता है अफ्रीका का, तो अफ्रीका में 9% जनसंख्या निवास करती है और यहाँ 43 व्यक्ति प्रति किलोमीटर जनसंख्या निवास करती है। यहाँ का घनत्व है 43। तीसरा नंबर है यूरोप का। यूरोप में 9.7% जनसंख्या निवास करती है और यहाँ प्रति व्यक्ति जनसंख्या घनत्व है 33, तैंतीस परसेंट, तैंतीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। चौथा नंबर आता है लैटिन अमेरिका। तो लैटिन अमेरिका क्या है इसे मैं आगे आपको विस्तार से समझाऊंगा। जो मध्य अमेरिका और दक्षिण अमेरिका है उसको मिलाकर जो एरिया बनता है उसे लैटिन अमेरिका के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर 8.5% जनसंख्या निवास करती है और यहाँ 32 व्यक्ति, 32 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर पाए जाते हैं जनसंख्या घनत्व। अब उत्तर अमेरिका, तो उत्तर अमेरिका है यहाँ पर 4.8% जनसंख्या निवास करती है और यहाँ 20 व्यक्ति प्रति किलोमीटर जनसंख्या है, यहाँ पर घनत्व है 20 व्यक्ति, ठीक है। ओसेनिया, ओसेनिया इसे ऑस्ट्रेलिया के नाम से भी जाना जाता है, लेकिन कुछ और देश मिलाकर इसे ओसेनिया के नाम से जानते हैं क्योंकि ऑस्ट्रेलिया एक देश है, बाकी सारे महाद्वीप हैं, उनके नाम पर कोई देश नहीं है, इसलिए इसे ओसेनिया कहा गया है। ये भी मैं आगे मानचित्र में आपको विस्तार से समझाने का प्रयास करूंगा। तो यहाँ पर zero point five percent, zero point five percent है जनसंख्या निवास करती है और यहाँ पर जो 5 व्यक्ति है वो केवल 5 व्यक्ति प्रति किलोमीटर रहते हैं। तो अब देखते हैं कि विश्व की जनसंख्या है कौन से महाद्वीप में कितनी है, इसका एक बार हम अध्ययन करते हैं मानचित्र के माध्यम से। सबसे पहले हम देख लेते हैं एक बार कि कितने महाद्वीप हैं। हमारे 7 महाद्वीप है। एशिया है, अफ्रीका, यूरोप, दक्षिण अमेरिका, उत्तर अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और अटलांटिका। अटलांटिका है, इसमें क्या है कि यहाँ पर लोग निवास नहीं करते हैं, यह जनविहीन है, यहाँ पर लोग नहीं रहते हैं, यहाँ पर केवल और केवल वैज्ञानिक जाते हैं केवल सर्च करने के लिए। तो जो 6 महाद्वीप है इनमें ही जनसंख्या निवास करती है। जैसा कि आपको पिछली टेबल में बताया था कि कौन से महाद्वीप में कितनी जनसंख्या निवास करती है, तो एक बार मैं आपको पुनः बता देता हूँ। तो पहला जो स्थान है वह है एशिया का। ये एशिया महाद्वीप है, ये पूरा महाद्वीप है एशिया महाद्वीप, ठीक है, ये एशिया महाद्वीप है। इसमें लगभग sixty percent, fifty nine point five percent, sixty percent जनसंख्या निवास करती है। एक बार फिर से मैं बता देता हूँ आपको, पहला नंबर है एशिया, दूसरे नंबर पर आता है अफ्रीका, यहाँ पर 16.9% जनसंख्या निवास करती है और 43 यहाँ पर जनसंख्या का घनत्व है। तीसरे नंबर पर आता है यूरोप, यहाँ पर 9.7% करती है और 33 व्यक्ति प्रति किलोमीटर यह जनसंख्या घनत्व है। चौथा नंबर पे आता है, ये आता है लैटिन अमेरिका। एक बार मैं बता देता हूँ लैटिन अमेरिका क्या है। तो जो ये, ये उत्तर अमेरिका है और ये, ये जो मध्य अमेरिका और दक्षिण अमेरिका का जो हिस्सा मिलकर बनता है इसे हम कहते हैं लैटिन अमेरिका, ठीक है। और ये वाला हिस्सा, ये ऑस्ट्रेलिया और इसके पास वाले जो छोटे छोटे द्वीप है ये सब मिलकर क्या बोलते हैं, इनको बोलते हैं ओसेनिया, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया होगा।
आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे और वीडियो बनाने के लिए हमें मोटिवेशन मिले और आपको इस तरह के और भी इम्पोर्टेंट वीडियो मिलते रहें। अब नेक्स्ट है वह है पांचवा उत्तर अमेरिका और छठा है, छठे नंबर पर आता है ऑस्ट्रेलिया, सातवें नंबर पे अंटार्कटिका। जैसे कि आपको पहले भी बताया था, यहाँ पर जनसंख्या विहीन है, लोग नहर पर नहीं रहते हैं या बर्फ़ ही बर्फ़ है, ठंडा है, इसलिए यहाँ पर नहीं रहते हैं, तो हम इसकी बात नहीं करते हैं। अभी बात करते हैं हम भारत सॉरी वर्ल्ड में जो 10 सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाले देश हैं वो कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले जनसंख्या चीन सबसे ज़्यादा निवास करती है, लेकिन अभी 2023 के आंकड़ों के अनुसार संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष ने जो नवीनतम आंकड़े दिए हैं उनके अनुसार अब भारत वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व वाला देश हो गया है। यहाँ की जनसंख्या अब एक सौ बयालीस पॉइंट एट सिक्स करोड़ हो गई है, ठीक है। उसके बाद संयुक्त राज्य America, Indonesia, Brazil, Pakistan, Nigeria, Bangladesh, रूस और मैक्सिको, ये राज्य देश हैं। ये इन देशों में 10 देश हैं, इनमें सबसे ज़्यादा वर्ल्ड की सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन निवास करती है। अब थोड़ा और देख लेते हैं अच्छे से। एशिया में, एशिया में 6 देश हैं जो सबसे ज़्यादा निवास करते हैं। कौन कौन से? चीन, भारत, अभी जैसे बताया था आपको भारत का पहले नंबर पर आ गया है, इंडोनेशिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश और रूस। ये जो 6 देश हैं ये एशिया महाद्वीप में निवास करते हैं। चीन, भारत, इंडोनेशिया, ठीक है, पाकिस्तान, बांग्लादेश और रूस, ये एशिया में है। आप आपसे क्वेश्चन दूसरी तरह से भी पूछा जा सकता है, तो एक ध्यान से आपको देखना है और समझना है। क्या आपसे पूछा जा सकता है कि अफ्रीका में सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है, तो आपको बताना है अफ्रीका में, अफ्रीका महाद्वीप है, उसमें सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश है वह है नाइजीरिया, ठीक है। एशिया का पता चलेगा आपको, छह देश हैं एशिया में। रूस है, ये दोनों में, रूस, यूरोप और एशिया दोनों में फैला हुआ है, लेकिन जो जनसंख्या ज़्यादा है वो एशिया महाद्वीप वाले क्षेत्र में ज़्यादा है और यूरोप में कम है। रूस को क्या है कि जो यूरेशिया पर्वत है, यूराल पर्वत, वो क्या करता है, अलग करता है और पश्चिम में यूरोप में आ जाता है और पूर्व वाला भाग है वो एशिया में आ जाता है। तो यहाँ लेकिन जनसंख्या सबसे ज़्यादा पूर्व वाले भाग यानी एशिया वाले भाग में सबसे ज़्यादा है। तो छः देश हैं वो एशिया में आ गए। अफ्रीका में नाइजीरिया है जो सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला राज्य है, ठीक है। उसके बाद ब्राज़ील, अगर आपसे पूछा जाए कि ब्राज़ील कौन से, तो दक्षिण अमेरिका या लैटिन अमेरिका बोलेंगे हम इसको। लैटिन अमेरिका में कौन सा है, तो ब्राज़ील सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश है। कौन सा? ब्राज़ील, लैटिन अमेरिका। अब बात करते हैं उत्तर अमेरिका, तो उत्तर अमेरिका संयुक्त राज्य अमेरिका, यूएसए जिसको बोलते हैं, और मैक्सिको, ये दो देश हैं वो उत्तर महाद्वीप में, उत्तर अमेरिका महाद्वीप में सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व वाले देश हैं। तो इस तरह से दस देश हैं जो सबसे ज़्यादा जनसंख्या यहाँ पर निवास करती है। आशा है यह आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा।
यदि कोई क्यूरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट करके बताएं भी। एक बार फिर से बता देता हूँ, दस देश जो ये क्रम से यहाँ पर दिखाए गए हैं, चीन, भारत, संयुक्त राज्य America, Indonesia, Brazil, Pakistan, Nigeria, Bangladesh, रूस और मैक्सिको। ये दस देश हैं। यहाँ पर लगभग साठ परसेंट जनसंख्या निवास करती है। और एशी इनमें से छः देश हैं वो एशिया में निवास करते हैं, जो कौन कौन से, चीन है, भारत है, इंडोनेशिया है, ठीक है, इंडोनेशिया है, पाकिस्तान, बांग्लादेश, रूस। ये कितने हैं, छह देश हैं। ये एशिया में है। संयुक्त राज्य अमेरिका और मैक्सिको उत्तरी अमेरिका में है, ब्राजील लैटिन अमेरिका में है, नाइजीरिया अफ्रीका, यहाँ पर सबसे ज़्यादा जनसंख्या निवास करती है। अब आगे बढ़ते हैं। अब आप बात करते हैं हम जनसंख्या घनत्व के बारे में कि जनसंख्या घनत्व क्या है या किसे कहते हैं। तो सामान्यतः जनरल भाषा में प्रति इकाई क्षेत्र यानी प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले या निवास करने वाले व्यक्तियों की संख्या है, उसे जनसंख्या घनत्व के नाम से जाना जाता है या कहा जाता है। मतलब एक किलोमीटर में जितने लोग रहते हैं उसे जनसंख्या घनत्व कहते हैं। दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि किसी क्षेत्र में कुल आबादी और कुल क्षेत्रफल के अनुपात को जनसंख्या घनत्व कहते हैं। अब इसको निकालते कैसे हैं, तो इसका जो फॉर्मूला है जनसंख्या घनत्व निकालने का, तो कुल क्षेत्र जनसंख्या है उसमें कुल क्षेत्रफल का भाग दे देते हैं और जो निकलता है उसे हम जनसंख्या घनत्व कहते हैं। आशा है ये जनसंख्या घनत्व आपको समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं कि जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं। तो जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले जो मुख्य कारक हैं वो तीन कारक हैं, भौगोलिक कारक, आर्थिक कारक और सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारक। तो पहले देखते हैं भौगोलिक कारक। भौगोलिक कारक में भी यहाँ तीन कारक हैं। उनमें पहला है जल की उपलब्धता। तो जल की उपलब्धता से तात्पर्य है कि जहाँ पर जल की उपलब्धता अच्छी होगी, अधिक होगी, वहाँ पर लोग रहना ज़्यादा पसंद करते हैं। आप जैसे जानते हो, कहते हैं जल ही जीवन है, जल के बिना जीवन संभव नहीं है। जल नहीं होगा तो लोग वहाँ नहीं रहेंगे। जल पीने के लिए, भोजन बनाने के लिए, नहाने के लिए, पशुओं के लिए, फसलों के लिए, उद्योगों के लिए, सभी के लिए जल की बहुत ही महत्वपूर्ण आवश्यकता होती है। इसलिए जहाँ पर जल है वहाँ पर लोग ज़्यादा रहते हैं। जल की सुविधा नहीं है वहाँ पर बहुत लोग, बहुत ही कम लोग रहते हैं। जैसे प्राचीन काल में भी नदी घाटी वाले क्षेत्र थे, उसमें सबसे ज़्यादा लोग रहते थे। तो जल के बारे में आप समझ गए होंगे। अब दूसरी बात है वो है कि भू आकृति कैसी है, वहाँ की जो भूमि है उसकी बनावट कैसी है, पथरीली है, ऊबड़ खाबड़ है, पर्वतीय है, पठारी है या मैदान है, समतल है। तो जो समतल मैदान होते हैं उसमें लोग ज़्यादा रहना पसंद करते हैं, क्योंकि वहाँ के आवागमन के साधन, सड़क निर्माण, उत्पादन की औद्योगिक क्षेत्र कैसा है, इस तरह के जो अनुकूल दशाएँ होती है, भू आकृति है, वहाँ पर लोग ज़्यादा रहना पसंद करेंगे। जैसे उदाहरण के लिए गंगा के मैदान में वहाँ भूमि भी उपजाऊ है, वहाँ पर जनसंख्या ज़्यादा पाई जाती है, जबकि पहाड़ी क्षेत्र हैं और रेगिस्तानी क्षेत्र हैं वहाँ पर जनसंख्या कम पाई जाती है।
अगला है पॉइंट जो है जलवायु। जलवायु कैसी हो? यदि जलवायु सम जलवायु है, आदर्श जलवायु है, तो वहाँ पर लोग ज़्यादा रहना पसंद करेंगे। ना ज़्यादा गर्मी पड़ती है, ना ज़्यादा सर्दी पड़ती है, तो ऐसी जगह पर लोग अधिक रहना पड़ते रहना पसंद करेंगे। जबकि जहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्म है, रेगिस्तान एरिया है या बहुत ज़्यादा ठंड है, बर्फ़ है, तो वहाँ पर लोग कम रहना पसंद करते हैं। उदाहरण के लिए जो ध्रुव क्षेत्र है वहाँ पर बहुत कम लोग रहते हैं और जो रेगिस्तान एरिया है वहाँ भी बहुत कम लोग रहते हैं। जबकि जहाँ की जलवायु समुद्र के किनारे सम जलवायु होती है, बॉम्बे में, महाराष्ट्र में, और ऐसे बहुत ज़्यादा जनसंख्या पाई जाती है, या मैदानी क्षेत्र है गंगा के किनारे वहाँ पर। नेक्स्ट है मृदाएँ। तो मृदा की बात करते हैं तो मृदा का मतलब है कि वहाँ की मृदा मिट्टी किस तरह की उपजाऊ है या अनुपजाऊ है। यदि वहाँ की मृदा उपजाऊ है तो यहाँ पर लोग ज़्यादा निवास करेंगे, या बंजर भूमि है या पैदावार नहीं होती है तो यहाँ पर लोग कम रहना पसंद करेंगे। तो जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने के लिए भौगोलिक कारक हैं, वो भौगोलिक कारक हैं चार, इनको आपको अच्छे से याद करना है। पहला है जल की उपलब्धता, भू आकृति, जलवायु और मृदा। इन चारों पॉइंटों को लिखना है और इनके बारे में आपको फिर विस्तार से बताना है। ये क्वेश्चन पाँच नंबर का परीक्षा में अक्सर पूछा जाता है, तो ये आपको अच्छे से ध्यान से इनको याद कर लेना है। और दूसरा कारक है वो है आर्थिक कारक। आर्थिक कारक में कौन कौन से कारक है? खनिज, नगरीकरण और औद्योगिकरण। तो सबसे पहले हम खनिज के बारे में जान लेते हैं। खनिज क्या है? तो जहाँ पर खनिजों के निक्षेप यानी भंडार ज़्यादा पाए जाते हैं वहाँ पर रोजगार के अवसर ज़्यादा होंगे, और जब रोजगार के अवसर ज़्यादा होंगे तो वहाँ पर कुशल यानी जो टेक्निकल जो काम करते हैं वो और जो मजदूर लोग हैं उनको रोजगार मिलेगा, तो वहाँ पर ऐसी जगह पर जनसंख्या ज़्यादा पाई जाती है। जहाँ रोजगार के अवसर कम है वहाँ पर खनिजों की मात्रा नहीं है तो वहाँ रोजगार के अवसर कम होंगे और वहाँ पर लोग कम रहना पसंद करेंगे। अगली बात आती है नगरीकरण की। नगरीकरण का मतलब है कि नगरों में यानी शहरों में रोजगार के अवसर, बेहतर रहन सहन की सुविधा, ये सब चीज़ें होती हैं, इसलिए लोग गाँव से शहरों की ओर भागते हैं और वहाँ पर जनसंख्या में वृद्धि होती है। यहाँ पर आपको अच्छी चिकित्सा सुविधा मिल जाएगी, शिक्षा की सुविधा मिल जाएगी, पढ़ने के उसमें मौके मिलेंगे आपको, ठीक है। तो यहाँ पर ग्रामीण क्षेत्रों से लोग क्या करते हैं, नगरीय क्षेत्रों में आ जाते हैं और यहाँ की जनसंख्या बढ़ती है। तो ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अब तीसरा जो कारक है वो है औद्योगिकरण। औद्योगिकरण का है कि जहाँ पर उद्योग धंधे ज़्यादा हैं वहाँ पर क्या होगा, वहाँ पर लोगों को रोजगार मिलेगा। रोजगार के तलाश में लोग गाँवों से जहाँ पर उद्योगों की स्थिति है वहाँ पर जाएंगे और वहाँ पर ज़्यादा रहना पसंद करेंगे। तो जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कितने कारक हो गए? दो कारक अभी हमने जान लिए, भौगोलिक कारक और आर्थिक कारक। भौगोलिक कारक में चार कारक है, जल की उपलब्धता, भू आकृति, जलवायु और मृदा।
आर्थिक कारक है, आर्थिक कारक में खनिज, नगरीकरण और औद्योगिकरण। तो ये आशा है आपको अच्छे से समझ में आ गया। अब एक और लास्ट कारक है, वो है सामाजिक और सांस्कृतिक कारक। इसका मतलब है कि लोग अपने समाज में या अपनी संस्कृति के लोगों एक साथ में ज़्यादा रहना पसंद करते हैं, जिनका खान पान, रहन सहन, वेशभूषा एक जैसी है, वहाँ पर शांति पाई जाती है, वहाँ पर लोग ज़्यादा रहना पसंद करते हैं। एक धर्म के लोग हैं, एक स्थान पर ज़्यादा रहना पसंद करते हैं और दूसरे जगह कम। तो ये भी जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने में बहुत अधिक महत्वपूर्ण योगदान प्रदान करता है। तो ये तीन आपके सामने दिख रहे हैं प्रमुख कारक, भौगोलिक कारक, आर्थिक कारक और सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारक। इनको आपको पढ़ना है और इनके बारे में फिर आपको लिखना है। ये पाँच नंबर का क्वेश्चन आपका पक्का है, ठीक है। आशा है वीडियो आपको पसंद आ रहा होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और पुनः रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको इस तरह के इंपॉर्टेंट वीडियो मिलते रहें। अब आगे हम देखते हैं कि जनसंख्या वृद्धि क्या है, जनसंख्या वृद्धि किसे कहते हैं या इससे आप क्या समझते हैं। तो सामान्य शब्दों में जनसंख्या वृद्धि या जनसंख्या परिवर्तन का अभिप्राय, जनसंख्या परिवर्तन को ही जनसंख्या वृद्धि कहते हैं वैसे तो, ठीक है। तो इसका क्या है कि किसी क्षेत्र में, किसी क्षेत्र, कोई शहर है, कोई देश है, कोई राज्य है, कोई कस्बा है, तो किसी क्षेत्र में समय की किसी निश्चित अवधि, निश्चित अवधि का मतलब साल, दो साल, पाँच साल, दस साल, छः महीने, तो इसकी अवधि में बसे हुए लोगों की संख्या में जो परिवर्तन हुआ है, जो बदलाव हुआ है, उसे जनसंख्या वृद्धि कहते हैं, ठीक है। समझ गए? यहाँ फिर से बताऊं, किसी क्षेत्र में, किसी क्षेत्र में किसी निश्चित समावधि, कोई क्षेत्र है, राज्य है, शहर है या कोई देश है, उसमें निश्चित अवधि में साल, दो साल, दस साल, पाँच साल, तो ये निश्चित अवधि हो गई। उसके दौरान जो लोग बस रहे हैं उसकी संख्या में परिवर्तन हुआ है, कम हुई है, ज़्यादा हुई है, तो उसे जनसंख्या वृद्धि कहते हैं, ठीक है। ये समझ में आया? या हम इसे दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि समय के दो अंतरालों के बीच, समय का दो अंतराल, जैसे 2020 से 2022, 2015 से 2025, 2011 से 2021, तो दो अंतराल हो गए के बीच एक क्षेत्र विशेष, दिल्ली की जनसंख्या, महाराष्ट्र की जनसंख्या, राजस्थान की जनसंख्या, उत्तर प्रदेश की जनसंख्या या भारत पूरे देश की जनसंख्या में जो परिवर्तन हुआ है, ठीक है, जो बदलाव हुआ है, उसे जनसंख्या की वृद्धि कहा जाता है। अब यह परिवर्तन कैसा हो सकता है? यह परिवर्तन है, यह पॉजिटिव भी हो सकता है और यह नेगेटिव भी हो सकता है। तो यह परिवर्तन धनात्मक और ऋणात्मक दोनों हो सकता है। ये मैं आगे आपको बताऊंगा कि धनात्मक परिवर्तन क्या होता है और ऋणात्मक परिवर्तन क्या होता है। अभी हम जान लेते हैं कि जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि किसे कहते हैं और क्या है। तो जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि से आप क्या समझते हैं? तो इसका परिभाषा या इसको हम इस तरह से समझें कि किसी विशेष क्षेत्र में, किसी क्षेत्र विशेष में दो समय अंतराल, ये तो आपको अच्छे से समझ में आया कि दो समय अंतरालों में जन्म और मृत्यु के अंतर से बढ़ने वाली संख्या को उस क्षेत्र की प्राकृतिक वृद्धि कहते हैं। तो जब हम जनसंख्या वृद्धि या वृद्धि की बात करते हैं तो दो समय अंतरालों की बात हम जरूर करेंगे। तो दो समय के अंतर, साल का, दो साल का, छह महीने का, दो साल, पंद्रह साल का, दस साल का, तो जो भी अंतर है उसमें जन्म लेने वाले बच्चे हैं या जो जन्म हुआ है उसमें से मृत्यु कितने लोगों की उसको घटा देंगे तो यह प्राकृतिक जनसंख्या कहलाती है। इसका ये फॉर्मूला है, ये सूत्र है कि जन्म में से मृत्यु को घटा देंगे, कम कर देंगे तो प्राकृतिक वृद्धि निकल आएगी। यही इसका फॉर्मूला है। आशा है ये जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि और जनसंख्या वृद्धि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आगे चलते हैं, जनसंख्या की वास्तविक वृद्धि किसे कहते हैं। अभी हमने प्राकृतिक वृद्धि देखी, उसमें हमने बताया कि जन्म दर में से मृत्यु दर को कम कर देते हैं। अब यहाँ बात कर रहे हैं हम जनसंख्या की वास्तविक वृद्धि। तो वास्तविक वृद्धि का मतलब होता है कि जन्म दर और मृत्यु दर के साथ साथ प्रवास और अप्रवास की भी गणना की जाती है। यानी जन्म में से मृत्यु दर को घटा देते हैं और जो अप्रवास आने वाले लोगों में से जाने वाले को घटा देते हैं, तो जो जनसंख्या बचती है उसे जनसंख्या की वास्तविक वृद्धि कहते हैं। इसका जो सूत्र है, फॉर्मूला है, वो इस तरह से है। इसको निकालने के लिए जन्म है उसमें से मृत्यु को घटा देंगे प्लस आप्रवास। आप्रवास का मतलब है आने वाले लोग और उत्प्रवास का मतलब है उस जगह से जाने वाले लोग। इसको मैं अगले वीडियो में और भी विस्तार से समझाऊंगा, ठीक है। तो अभी तो आप इतना समझ लीजिए कि आने वाले लोग हैं उनमें से जाने वाले लोगों की संख्या घटा दी जाती है और इन दोनों को जोड़ दिया जाता है, तो उसे जनसंख्या की वास्तविक वृद्धि कहते हैं, ठीक है। ये आशा है ये भी आपको ठीक से समझ में आ गया होगा। यदि आपको कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट्स करके पूछ सकते हैं, और वीडियो कैसा लगा यह आपको कमेंट्स करके बताना है, अच्छा लगा है तो भी बताना है, और यदि कोई कमी है तो सुधार के लिए भी आप ज़रूर कमेंट्स करके बताएं। अब बात करते हैं जनसंख्या की धनात्मक वृद्धि किसे कहते हैं। तो धनात्मक का मतलब होता है पॉजिटिव। पॉजिटिव का मतलब है कि वृद्धि हो रही है, बढ़ रही है। तो यह तब होती है जब दो समय अंतरालों के बीच, तो ये दो समय अंतराल है, ये तो आपको याद रखना ही रखना है कि कोई भी वृद्धि हो तो दो समय का तो आपको रखना है याद कि समय दो समय अंतरालों के बीच जन्म दर मृत्यु दर से अधिक हो, जन्म दर है वो मृत्यु दर से अधिक हो, यानी जन्म दर ज़्यादा है मृत्यु दर कम है, या फिर अन्य देशों से लोग स्थायी रूप से उस देश में प्रवास कर गए हैं, आकर बस गए हैं, तो इसे ही जनसंख्या की धनात्मक वृद्धि कहते हैं, मतलब पॉजिटिव ग्रोथ कहते हैं, ठीक है। जब दूसरे देश से आ जाएंगे और यहाँ बस जाएंगे स्थायी रूप से तो भी जनसंख्या बढ़ेगी, तो ये धनात्मक वृद्धि हुई। और ऋणात्मक वृद्धि किसे कहते हैं? तो ऋणात्मक वृद्धि दो समय अंतराल के बीच, फिर से बता रहा हूँ, देखो ध्यान से सुनना है। यदि दो समय अंतराल के बीच, तो दो समय अंतराल यहाँ भी है, दो समय अंतराल यहाँ भी है, दो समय अंतराल पीछे भी था, तो दो समय के बीच में जो मैंने बताया था एक साल हो सकता है, पाँच साल हो सकते हैं, दस साल हो सकते हैं, तो दो समय के बीच में जनसंख्या कम हो जाए, ठीक है। अब कम कैसे होगी? तो कम होगी कि मृत्यु दर ज़्यादा होगी और जन्म दर कम होगी, या फिर जन्म दर, तो इसे क्या कहते हैं, जनसंख्या की ऋणात्मक वृद्धि। ये कब होती है? जब जन्म दर है जो मृत्यु दर से कम हो जाए, यानी मृत्यु दर ज़्यादा हो जाती है और जन्म दर कम हो जाती है, या फिर लोग हैं जो इस देश से छोड़कर दूसरी जगह पर चले गए हैं, एक देश से या एक शहर से, एक राज्य से छोड़कर दूसरे राज्य पर चले गए हैं, तो वहाँ की जनसंख्या बढ़ जाएगी, यहाँ की घट जाएगी, तो घट जाएगी तो क्या होगी, कमी हो जाएगी, तो इसे बोलते हैं जनसंख्या की ऋणात्मक वृद्धि, ठीक है। तो इस तरह से आपने जो ये पॉइंट समझे हैं बहुत ही उपयोगी हैं।
आशा है यह वीडियो आपको बहुत ही काम आएगा और बहुत ही परीक्षा में इसमें से प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें से पाँच प्रश्न, पाँच नंबर का प्रश्न जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक, एक नंबर के क्वेश्चन है यह है कि जनसंख्या वृद्धि किसे कहते हैं, जनसंख्या वृद्धि की प्राकृतिक वृद्धि, जनसंख्या की वास्तविक वृद्धि, धनात्मक और ऋणात्मक। और इसी तरह से क्वेश्चन विश्व जनसंख्या वितरण के प्रारूप या कौन से महाद्वीप में कौन कितनी जनसंख्या निवास करती है, इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। आशा है फिर से आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और आप चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको इस तरह के और इंपॉर्टेंट वीडियो मिलते रहें और हमें वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता रहे। Thank you for watching my video. Have a nice day.